Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician director Jaipur Doorbeen hospital एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं महीने के पहले और दौरान होने वाले आपके फिजिकल चेंजेस के बारे में, मूड चेंजेस के बारे में। हर महिला को कई बार लगता है कि उसका मूड थोड़ा स्विंग हो रहा है, थोड़ा चेंज हो रहा है, थोड़ा इरिटेबिलिटी हो रही है, थोड़ा गुस्सा ज़्यादा आ रहा है, थोड़ा सा मूड डिप्रेशन सा लगता है। तो ये बहुत सारे ऐसे चेंजेस हैं जो हमें पीरियड से पहले महसूस होने लगते हैं, किसी को दो दिन पहले, किसी को तीन दिन पहले, और ये पीरियड के दौरान भी चलते रहते हैं और जैसे ही पीरियड ख़त्म होने की तरफ आता है तो ऑटोमेटिकली ये चेंजेस ख़त्म हो जाते हैं, नॉर्मल हो जाते हैं। तो ये सारे जो सिम्टम्स नए हमें सामने देखने को मिलते हैं पीरियड से पहले और पीरियड के दौरान, तो हमें कई बार लगता है कि आखिर ये क्या है, ये क्यों है और इनको कैसे कम किया जा सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम यही बताने जा रहे हैं कि ये जो सारे सिम्टम्स हैं, कुछ एसोसिएटेड सिम्टम्स हैं जो महीने के साथ एसोसिएटेड होते हैं, उनको हम PremenstrualSyndrome के नाम से जानते हैं। PremenstrualSyndrome एक स्पेसिफिक कंडीशन है जो पीरियड्स के साथ ही एसोसिएटेड होती है, जो महीना आने के पहले लेडीज़ के अंदर देखी जाती है। अमूमन चार में से तीन लेडीज़ को ये समस्या देखने को मिलती है, जिसमें पीरियड आने से पहले उनके थोड़े मूड चेंजेस होने लग जाते हैं, उनको थोड़ा इरिटेशन होने लग जाता है, थोड़ा गुस्सा ज़्यादा आने लग जाता है, वो थोड़ा चिड़चिड़ करने लग जाती हैं, अपने आप से थोड़ा परेशान रहने लग जाती हैं और थोड़ा सा उनको लगता है कि डिप्रेशन फील होने लगता है, थोड़ा सा उनके खाने की आदतें बदल जाती है, उनको कुछ मीठा या खट्टा खाने की क्रेविंग्स होने लग जाती है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं उन सबको कलेक्टिवली हम लोग PremenstrualSyndrome के नाम से जानते हैं, जो पीरियड आने से पहले शुरू होते हैं और पीरियड के आने के साथ साथ थोड़ा कम होते होते पीरियड खत्म होने के साथ खत्म भी हो जाते हैं। तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि क्या PremenstrualSyndrome एक बीमारी है, क्या इसका हमें डॉक्टर से इलाज लेना चाहिए, या ऐसे क्या घरेलू संसाधन है, क्या मेजर्स है, होम रेमेडीज़ है जिससे कि इन सब सिम्टम्स को कम किया जा सकता है या रोका जा सकता है। तो इस पूरे वीडियो में हम आज PremenstrualSyndrome के बारे में ही बात करने वाले हैं। PremenstrualSyndrome के जो मेजर symptoms हैं उनको दो कैटेगरी में बांटा जा सकता है कि इमोशनल symptoms हो सकते हैं या फिजिकल symptoms हो सकते हैं। फिजिकल symptoms अमूमन हर लेडीज़ को महसूस होते हैं कि यानी कि पेट के निचले हिस्से में दर्द होना, यानी कि पेडू में दर्द होना, बैकएक होना, पैरों में दर्द होना, इसके अलावा पूरा बॉडी एक करना, थोड़ा वीकनेस, फटीग, थकान महसूस करना और इसके अलावा थोड़ा सा वेट गेन कई बार लेडीज़ महसूस करती है, ब्लॉटिंग महसूस करती है, थोड़ा सा डायरिया या कॉन्स्टिपेशन महसूस कर सकती है कि थोड़ा उनका डाइटरी हैबिट्स चेंज हो जाते हैं। और इसके अलावा थकान, सिर दर्द, भारीपन, ये सब चीज़ें भी साथ में एसोसिएटेड होती हैं। कुछ ही किसी लेडीज़ को काफ़ी क्रैम्प्स भी महसूस होते हैं जिनको उनको पेन किलर्स लेने की नौबत भी आ सकती है। तो हमने एक हमारे एक वीडियो में बात किया था कि महीने के दौरान दर्द क्यों होता है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको गो थ्रू कर सकते हैं कि पीरियड के दौरान होने वाले दर्द का क्या कारण है।
लेकिन इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं आपको PremenstrualSyndrome के बारे में। तो ये जो कुछ symptoms physical symptoms हैं और कुछ इमोशनल symptoms भी होते हैं। इमोशनल symptoms जो हमारे मूड से, हमारे आ, सोच के साथ एसोसिएटेड है, जो हमें फीलिंग होती है उसके साथ आ, लगता है, हमें थोड़ा डिप्रेशन लगने लगता है, मूड थोड़े चेंजेस लगने लग जाते हैं, थोड़ा चिड़चिड़ापन लगता है, थकान लगती है। और इसके अलावा हमें लगता है कि खाने में हमें भूख नहीं लग रही है, नींद नहीं आ रही है और काम करने में मन नहीं लग रहा है, रेस्ट करने का मन करता है और कई बार डिप्रेशन काफ़ी हद तक बढ़ जाता है, तो वो भी एक चिंता का विषय हो सकता है। तो इस तरीके के अगर आपको कोई सिम्टम लगते हैं तो आपको ये इवेल्युएट करना होगा कि कब आप डॉक्टर के पास जाएं, क्योंकि कुछ symptoms तो हमें लगता है कि नॉर्मल है, पीरियड्स के साथ हमेशा होते हैं, लेकिन आपको हर पीरियड के साथ हर बार ही ऐसा होता है, हर बार बहुत ज़्यादा आपको लगता है कि मैं काम नहीं कर पा रही हूँ, नॉर्मल अपना जो घर का रूटीन वर्क है या ऑफिस का वर्क है वो मेरा रुक रहा है, मुझे छुट्टी लेने की ज़रूरत पड़ रही है या मुझे पेन किलर्स या और किसी तरीके की मेडिसिन लेने की ज़रूरत पड़ रही है, तो ये एक चिंता का विषय हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में आप डॉक्टर से ज़रूर मिलिए। डॉक्टर आपकी प्रॉब्लम को सुनता है, समझता है और आपको उसके हिसाब से ही आगे की मेडिसिन प्रिस्क्राइब करता है, जिससे कि आपका रूटीन वर्क हैम्पर ना हो और आप अपना नॉर्मल काम आसानी से कर पाएँ। अब जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर के कुछ सवाल होते हैं जिससे कि आप डॉक्टर आपकी प्रॉब्लम को इवेल्युएट कर सके। इसलिए अगर आपको इस तरीके के कोई symptoms फील होते हैं तो आप उनको नोट डाउन कर लीजिए कि मुझे ये ये symptoms फील होते हैं। एग्जैक्टली आपको पीरियड के कितने दिन पहले शुरू हो जाता है और पीरियड आपका कब शुरू हुआ और फिर पीरियड इस तारीख को ख़त्म हुआ और आपके symptoms कब ख़त्म हुए। हमें ये कोरिलेशन चाहिए होता है आपका symptoms का और पीरियड का। तो आपको एक डायरी के अंदर दोनों चीज़ें नोट करनी पड़ेंगी कि symptoms कब शुरू हुए और पीरियड कब शुरू हुआ, फिर पीरियड कब ख़त्म हुआ और symptoms कब ख़त्म हुए। इस तरीके से आपको एक चार्ट आपको हर महीने की महीने बनाना पड़ेगा और उसमें नोट डाउन करना पड़ेगा कि आपको एग्जैक्टली क्या-क्या symptoms फील हो रहे हैं, क्या आपको बॉडी में चेंजेस लग रहे हैं। वेट भी आप नोट कर सकते हैं कि आपको पीरियड से पहले कितना वेट था, पीरियड के दौरान वेट बढ़ गया क्या। तो इस तरीके के कुछ फिजिकल अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स होंगे तो डॉक्टर आपको अच्छे से सलाह दे पाएगा। और कई बार हमें लगता है कि आ, कोई फिजिकल प्रॉब्लम हो सकती है, कोई एनाटॉमिकल प्रॉब्लम हो सकती है, तो हम पेशेंट का एक सोनोग्राफी भी करवा लेते हैं जिससे कि रूल आउट हो सके कि ये जो symptoms हैं ये सिर्फ हार्मोनल या मेडिसिनल नहीं है, मूड्स के साथ एसोसिएटेड नहीं है, कोई फिजिकल प्रॉब्लम भी हो सकती है जैसे कि कोई ट्यूमर या पॉलिप या और कोई समस्या हो सकती है, कोई सिस्ट हो सकती है, तो सोनोग्राफी से वो एक्सक्लूड किया जा सकता है। तो डॉक्टर के पास जब अपना रिकॉर्ड लेकर जाएंगे तो डॉक्टर आपको प्रॉपरली सलाह दे पाएगा। अगला सवाल हमारे दिमाग में ये आता है कि PremenstrualSyndrome अगर मुझे है और डॉक्टर ने आपको बता दिया है कि आपको PremenstrualSyndrome है और आपको इस वीडियो में जो symptoms और बताए गए हैं उससे आपको लगता है कि आपको PremenstrualSyndrome है, तो आप उसके लिए घर पे क्या कर सकती हैं, ऐसे क्या remedies हैं जो आप घर पे कर सकती हैं, आपको अपनी लाइफस्टाइल में क्या मेजर्स आपको चेंजेस करने हैं, वो भी हम आपको आगे वीडियो में बताने जा रहे हैं।
तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपका लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। कई बार हमारा लाइफस्टाइल कुछ इस तरीके का होता है कि आ, आ, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाती है। तो सिंपल मेजरमेंट्स हैं लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन को, जो आपकी सारी बीमारियों को कम करते हैं, जैसे कि डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, पीसीओडी और, और भी किसी जो वेट रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं। तो बहुत सी प्रॉब्लम्स को सिंपल एक अच्छी लाइफस्टाइल के साथ आप कम कर सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आ, समय पर उठना। दूसरा, उठने के बाद अपना नॉर्मल जो भी आप आ, काम करते हैं उसके बाद एक फिजिकल एक्सरसाइज शेड्यूल ज़रूर ऐड करना। थर्टी मिनट का मॉर्निंग ब्रिस्क वॉक आप ऐड कर सकती हैं, योगा, डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइजेज आप ऐड कर सकती हैं। और अगर आपको थकान और स्ट्रेस ज़्यादा रहता है तो आप स्ट्रेस रिलीविंग एक्सरसाइजेज योगा की ऐड कर सकती हैं। और इसके अलावा अगर आप रनिंग कर सकती हैं या और कोई इसी तरीके की एक्सरसाइज आप ऐड करना चाहें तो वो कर सकती हैं। हफ्ते में कम से कम तीस मिनट के लिए पाँच दिन की एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए। अगर आप पाँच दिन तीस मिनट लगातार एक्सरसाइज करती हैं तो डेफिनेटली आपके बॉडी में काफ़ी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। और सुबह सुबह एक्सरसाइज करने से मूड एलिवेशन भी होता है, चिड़चिड़ापन भी कम होता है, वज़न भी कम होता है, वाटर रिटेंशन भी कम हो जाएगा और आपकी फिजिकल फटीग भी कम होती है और बॉडी का टोन बढ़ जाता है, बॉडी की फिटनेस बढ़ जाती है। तो बहुत सारे फायदे होंगे। इसके अगला जो हमें चेंजेस हमारे रूटीन में करना है जो है कि आप तीन से चार लीटर दिन भर में पानी पिएं। दिन भर में पानी पीने से आपकी बॉडी के टॉक्सिन्स निकल जाते हैं और जो केमिकल्स का जो प्रॉब्लम हो रखा है वो भी काफ़ी हद तक सेटल डाउन हो जाता है बॉडी के टॉक्सिन बाहर निकलने से और केमिकल सेटलमेंट होने से। तीसरा जो हमें काम करना है, हरी पत्तेदार सब्जियां भी ऐड करनी है, क्योंकि हरी पत्तेदार सब्जियों में खाने में काफ़ी सारे मिनरल्स, विटामिन्स उनमें होते हैं। इसके अलावा हमें कैल्शियम रिच फूड भी ऐड करना है। कैल्शियम रिच फूड कौन-कौन से होते हैं? दूध होता है, दूध के प्रोडक्ट्स होते हैं, यानी कि पनीर, चीज़, दही, दूध तो है ही, ये सारी चीज़ें, और दूध से बने हुए और भी कोई प्रोडक्ट होता है तो कैल्शियम रिच होता है। इसके अलावा बादाम है, अंजीर है, अखरोट है, ये भी कैल्शियम रिच प्रोडक्ट्स हैं। इसके अलावा हरी पत्तेदार सब्जियां सारी इंपॉर्टेंट हैं। इसके अलावा कुछ सीड्स होते हैं जैसे पॉपी सीड्स है और चिया सीड्स हैं। चिया सीड्स आपको वेट कम करने में भी मदद करते हैं और ये कैल्शियम रिच भी होते हैं, तो ये भी आप अपनी डाइट में ऐड कर सकती हैं। और वे प्रोटीन आप ऐड कर सकती हैं जिससे कि भूख भी कम लगेगी और आपको बॉडी में थोड़ा सा एनर्जी भी रहेगी। इसके साथ में बीन्स आप ले सकती हैं, लेग्यूम्स हैं, दालें ले सकती हैं और स्प्राउट्स के फॉर्म में भी आप ले सकती हैं इनको, दालों को या साबुत जो मूंग है, मोठ है, इनको, ये सब चीज़ें भी आपको हेल्प करती हैं। इसके अलावा एक स्पेसिफिक इवनिंग प्रीमरोज ऑयल होता है जो आयुर्वेदिक मेडिसिन है, इसके कैप्सूल्स मार्केट में मिलते हैं। वो आप रोज़ का अगर एक लेती हैं तो डेफिनेटली आपकी बॉडी में ये जो PMS के symptoms हैं यानी कि प्री PremenstrualSyndrome के, वो काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। डॉक्टर भी ये प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके अलावा विटामिन बी वन और बी सिक्स की टैबलेट्स भी आप ऐड कर सकती हैं, तो जो आपको इन सब symptoms के बाहर निकलने में मदद करेंगे।
PremenstrualSyndrome के symptoms के बारे में तो हमने समझ लिया कि ये सब symptoms होते हैं, लेकिन आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि आखिर ये होता क्यों है, क्या कारण है PremenstrualSyndrome का। तो इसके मोटे तौर पर एक ही कारण है जिसको बोलते हैं कि हार्मोनल रिलेटेड चेंजेस, यानी हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन के लेवल में जब गड़बड़ होती है तो PremenstrualSyndrome होता है, यानी कि ईस्ट्रोजन के कारण बॉडी के अंदर वाटर रिटेंशन बढ़ता है और प्रोजेस्ट्रॉन के कारण डिप्रेशन आता है। तो ये दोनों हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण ही PremenstrualSyndrome होता है। इसीलिए डॉक्टर्स आपको कई बार ओसी पिल्स यानी ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स जो 21 दिन की गोलियों का पैकेट होता है वो देते हैं, जो इन हार्मोन्स को बैलेंस करने का काम करता है। और दूसरा एक कारण है केमिकल्स का कम हो जाना, जो ब्रेन के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर्स के केमिकल्स होते हैं जिसको सीरोटोनिन कहा जाता है। सीरोटोनिन एक मूड एलिवेटर का काम करता है जो आपको मूड को अच्छा बना के रखता है। इसे गुड हार्मोन बोला जाता है, अच्छे मूड वाला हार्मोन बोला जाता है। तो सीरोटोनिन का लेवल अगर आपकी बॉडी में कम हो जाता है तो भी आपको डिप्रेशन की फीलिंग आती है, फटीग होती है, चिड़चिड़ापन होने लगता है, तो इसके कारण भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये जो सीरोटोनिन का लेवल है वो कैसे बढ़ाया जाए, बॉडी के अंदर हार्मोन्स को कैसे बैलेंस किया जाए, तो उसके लिए आप जब डॉक्टर की सलाह लेते हैं, डॉक्टर के पास आप जाते हैं तो डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं कि आपको क्या ट्रीटमेंट लेना है। डॉक्टर ने जब आपका सोनोग्राफी देख लिया है और आपको, अ, बता दिया कि आपको, अ, PremenstrualSyndrome है और आपको सोनोग्राफी के अंदर एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो कुछ मेडिसिन डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, जिसमें कॉमनली हम लोग जो प्रिस्क्राइब करते हैं आप लोगों को PremenstrualSyndrome के लिए, उसमें एक तो पेन किलर होता है जो एनसेड्स हो सकते हैं, एन एस ए आई डीज, ये पेन किलर्स होते हैं जो आपको बॉडी एक को, अ, पेन एब्डोमेन को, बैक एक, लेग क्रैम्प्स, इन सबको कवर अप करता है। और अगर किसी किसी को ब्लीडिंग ज़्यादा होती है तो ये दवाई थोड़ा सा, अ, फ्लो को यानी कि ब्लड फ्लो को कम करने का भी काम करती है। और इसके साथ में अगर किसी पेशेंट को डिप्रेशन का कंपोनेंट ज़्यादा है या मूड, अ, बहुत ज़्यादा डिप्रेस है, चिड़चिड़ापन या फटीग ज़्यादा है और उसका मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा है, तो कुछ, अ, सीरोटोनिन, अ, वाली मेडिसिन्स भी ऐड की जाती है, जिन्हें कि सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स कहा जाता है, जो कि सीरोटोनिन का बॉडी के अंदर लेवल बढ़ा देता है, जिससे कि आपका मूड अच्छा बना रहता है। और इसके साथ में कुछ सप्लीमेंटेशन भी दिए जाते हैं कि जैसे calcium supplementation, vitamin B one, B six, और इसके अलावा इवनिंग प्रिमरोज ऑयल भी दिया जाता है, जो कि आपको इन सारे symptoms से उबरने में मदद करता है। इसके अलावा हमने आपको बताया कि टाइम पर उठना ज़रूरी है, तो लेकिन उसके लिए आपको टाइम पर सोना भी ज़रूरी है। अगर आप प्रॉपर स्लीप लेती हैं तो आपका स्ट्रेस लेवल कम होगा, एंजाइटी कम होगी, चिड़चिड़ापन, फटीग ये सब कम होगा। तो टाइम पर सोना और टाइम पे उठना भी ज़रूरी है। इन सब मेजर्स के साथ में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप कैल्शियम रिच फूड ले रही हैं, लेकिन कैल्शियम को एब्जॉर्ब होने के लिए हमें विटामिन डी की ज़रूरत पड़ती है और विटामिन डी हमें दूध की प्रोडक्ट्स के अलावा सनलाइट से मिलता है। तो अगर आप डेली सनलाइट में बैठती हैं, डेली, अ, सन एक्सपोजर लेती हैं, तो विटामिन डी भी, अ, बॉडी में अंदर आपका सिंथेसिस होगा। और वाइट, अ, जो सनलाइट है वो आपके मूड एलिवेशन का काम भी करता है, जिससे कि डिप्रेशन भी कम होता है। तो मैं समझती हूँ कि आपको इस वीडियो में सारी जानकारी मिल गई है कि PremenstrualSyndrome होता क्या है, उसके क्या कारण है, क्या लक्षण है और क्या डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट प्रिस्क्राइब कर सकता है और आप घर पे इससे उबरने के लिए क्या होम रेमेडीज़ आप इस्तेमाल कर सकती हैं। इन सब के अलावा भी अगर आपका कोई क्वेश्चन छूटता है, आपको लगता है कि वीडियो में कवर नहीं हुआ है, तो आप डेफिनेटली चैट बॉक्स में लिख सकती हैं, हम आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे के वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपसे जल्द ही मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।